नमस्कार भारत के पहले डिजिटल मोबाइल न्यूस चैनल मेट्रो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका बुलिटिन के शुरुआत करेंगे हेडलाइन से शुष्मा स्वराज ने राजुस अभा में कहा सौधी अरब में फसे भारतियों को लाने के लिए कल जाएंगे वीकर सिंग्ग सौधी अरब की विदेश और श्रम मंत्राले से की गई बात आमिर पर परिकर के बयान को लेका राजुस अभा में हंगामा रक्षा मंत्री ने कहा पहले वीडियो तो देख लो अजाद ने बयान को बताया अलप संख्यकों के लिए धंकी दियम के सांसद को चाठ थपड जड़ने वाली शुषिकला पुष्पा को जैललिता ने पार्टी से निकाला शुषिकला ने राजो सभा में उठाया मुद्दा कहा मेरी जान को खत्रा सुप्रीम कोट्ष ने पल्टा यूपी सरकार का फैसला पूर्व मुख्यमंत्रियों को खाली करना पड़ेगा बंगला एंजियों ने यूपी सरकार के फैसले को दी थी चुनौती और चीन नियमों के खिलाब जाकर दिये पाक को न्यूकलियर रियक्टर्ज हरमानु और प्रसासंधिक के दुहाई दे कर एंजियों में रोकी थी भारत की एंट्री उद्धर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्रियों को सुप्रीम कोट से बड़ा जटका लगा है उनको दो महीने में सरकारी बंगला खाली करना होगा कोट ने कहा उनको बंगला दिये जाने का कोई अधिकार नहीं यूपी के मुख्यमंत्री रहे एंडी तिवारी राजनात सिंग, मुलायम सिंग, मायावती, कल्यान सिंग और राम नरेश यादव को बंगले मिले हुए थे अब उनको आज जीवन मिले बंगले खाली करने होंगे ये सबी बंगले लखनों में हैं पर असल उत्तरप्रदेश में एक सरकारी आदेश जारी किया गया था, जिसमें कहा गया था कि पूरों मुख्यमंत्रियों को सरकारी बंगले दिये जाएंगे 2004 में लोक प्रहरी नाम के NGY ओ ने सुप्रीम कोट में इस आदेश को चुनाती दी थी याचिका में कहा गया था कि ये आदेश रद किये जाएं और अगर इसे जारी रखा गया तो बाकी राजियोप में भी इसका असर पड़ेगा सुप्रीम कोट ने सुनवाई के बाद आदेश सुरक्षित रख लिया था और अब अपना आदेश तुनाया है तीन दिन पहले दिल्ली के IGI एपोर्ट पर DMK सांसद को थपड जणने वाली राजसबा सांसद शुशिकला पुश्पा को जेललिता ने AIA DMK से बाहर कर दिया पार्टी माहसाचीव जेललिता ने कहा कि शुशिकला को AIA DMK की छवी खराब करने के चलते पार्टी से निकाला गया शुशिकला पुश्पा पर आरोप है कि उन्होंने शुक्रवार को DMK के सांसद तिरूची शिवा को सरयाम चाठ थपड मार दिये थे बताया जा रहा है कि DMK सांसद ने तमिलनाडू की CMJ जेललिता के खिलाफ कुछ कमेंट किया था जुसके बाद शुशिकला ने उन्हें थपड जड़ दिया सुमवार को शुशिकला ने ये मुद्दा राज्यसभा में भी उठाया इसम esperp विदेश मंति शुश्मा स्वराज ने कहा कि भारतियों को लाने के लिए कल वीकिस सिंह सौधी अरब जा रहे हैं उन्होंने बताया कि भारतियों को लेकर नियमों में धील देने के लिए सौधी अरब के विदेश और श्रमंतराले से भी बात की गई है उन्होंने बताया कि वहां भारतियों को खाना उपलब कराया जा रहा है इससे पहले राजसभा में रक्षा मंत्री मनुहर परिकर के आमीर खान पर दिये गए बयान को लेकर हंगामा हुआ परिकर ने कहा कि सदन के सदस्यों को पहले वीडियो देखना चाहिए और उसके बाद वे इसे कुछ तै करे कॉंग्रेसी संसद्गुलाम नभी आजाद ने कहा कि परिकर का बयान देश के अलप संख्यकों के लिए धंकी से कम नहीं है मायवती ने इस मामले पर सदन में पियम मोदी के बयान की अपील की बार बार पर मानू अप्रसार संधी की दुहाई देने वाले चीन ने खुद ही इसका उनंगन किया है चीन ने 2010 में NPT Review Conference में रखे प्रस्ताफ का उनंगन करते हुए पाकिस्तान को न्यूक्लियर रियक्टर्स उपलब्ड कराए है एक ताज़ा रिपोर्ट से ये खुलासा हुआ कि चीन ने NPT का उनंगन किया है Arms Control Association Report के मताबिक पाकिस्तान अंतराष्टे परमानू उर्जा एजनसी के मानकों के तहट नहीं आता इसलिए उसे परमानू रियक्टर्स देना NPT के नियमों का साफ तौट पर उलंगन है ये याद रखना जरूरी है कि चीन ने NTP का हवाला दे कर ही NSG में शामिल होने का भारत का रास्था रोका था चीन ने कहा गैर NPT देश को NSG में शामिल करने से परमानू अप्रसार के प्रयासों को धक्का पहुँचेगा बुलंद शहर में मा बेटी के साथ हुई गैंग रेप और लूट की घटना पर प्रशासन ने कड़ा फैसला करते हुए बुलंद शहर के SSP सहित साथ अफसरों को निलंबित कर दिया है प्रदेश के प्रमुक्स अचीवगरी है देवाशिश पांडा के अनुसार ये फैसला डीजीपी की रिपोर्ट के अधार पर लिया गया है बुलंद शहर के SSP वैभव कृष्ण, SPCT, COCT सहित दो थानों के SO समेट कुल साथ को निलंबित किया गया है गौर तलब है कि घठना के बाद बंते राजनितिक दबाव के बीच सीम अखिलेश वैदव ने खुद मामले का संग्यान लिया था और कारवाई के लिए 24 घंटे का वक्त दिया था वहीरे पिडिता नाबालिक लड़की के पिता ने कहा कि अगर दोशियों को तीन महीने के अंदर सजाद ने ही दिलाई गई तो उनका पूरा परिवार आत्मा हत्या कर लेगा तालिबान ने अफगानिस्तान की राजधानी काबल में विदेशियों के लिए बने गैस्ट हाउस पर विसफोटकों से भरे ट्रक से हमला किया गया इस हमले में किसी नागरिक या विदेशी के हताहत होने की खबर नहीं है लेकिन थानिय मीडिया के मताबिक दो फिदाइन हमलावरों को मार गिराया गया है इस हमले से कुछ दिन पहले अफगान राजधानी में बीते 15 साल का सबसे घाटक हमला हुआ था सबा हुए विसफोट की आवाज पूरे शेहर में सुनी थी एक सेक्यूरिटी आफिसर ने बताया विसफोट को से भरे एक ट्रक ने नौर्ट गेट गेट हाउस के प्रवेश दुआर पर हमला किया गया नौर्ट गेट उत्तर काबुल में अमेरिका दुआरा संचौलिद बगराम एयबेस के पास थित है और यहां विदेशी कॉंट्रैक्टर रहते हैं तालिबान ने कहा कि अमेरिकी घुसबेटियों के गेस्ट हाउस पर ट्रक बाम हमले के जरिये उसके लड़ाकों को रॉकेट चालित ग्रेनिट और छोटे हतियार लेकर इस प्रतिष्ठान में घुसने का मौका मिल गया इसलाम की मनमानी वेक्षा करने वाले जाके नायक के खिलाफ मामला दर्ज करने के लिए सुरक्षा एजिंसियों ने आतंकी गतिवीधियों के आरोपी 55 लोगों की लिस्ट बनाई है पिछले एक दशक में देश भर में गिरफतार किये गए इन लोगों ने जाके नायक के भाशनों से प्रेरित होने की बात कबूल की है गौरतलब है कि जुलाई महीने में ठाका कैफे में हुए आतंकी हमले में शामिल एक आतंकी के जाकर से प्रेरित होने की बात सामने आई थी इसके बाद ग्रेह मंत्राले ने सुरक्ष एजनसियों को जाकर नाईक की कुंडली खंगालने को कहा था ताकि नाईक के खिलाफ मामला दर्च किया जा सके आतंकी संगतन लशकर एताईबा की चीफ हाविस साईद ने पाकिस्तान सरकार से का है कि पहरत के ग्रेह मंत्री राजणात सिंख को सार्क संमेलन में हिस्सा लेने के लिए 3 अगस्त को पाकिस्तान जाना है जमात ए इसलामी ने हाली में कश्मीर मुद्दे पर All Parties Conference बुलाई थी जुसमें कहा गया कि भारत सरकार कश्मीरियों के आजादी के संघर्ष को आतंगवात का नाम दे कर संयुक्त राष्ट्रे संघ और अंतराष्ट्रे समुदाएं का इस मुद्दे से ध्यान हटाने की कोशिश कर रही है हफिसाईद ने अपनी सरकार और कारुबारियों को सलहादी की भारत के साथ सभी कारुबारी गतिवीदियों को कश्मीर के आजाद होने तक बंद रखा जाना चाहिए साथी पाक पीम नवाज शरीफ से अपिल की है कि राजनाच सिंख को मुल्क में ना आने दिया जाए सरकार ने जनदा को बड़ी राहत देते हुए पेट्रोल और डीजल के दामों में भारी कटोती की है जहां पेट्रोल की कीमत में एक दशवलव चार दो रुपाई की कटोती की गई है वही डीजल दो दशवलव शुन्य एक रुपाई सस्ता हुआ है ये कीमत आधीराज से लागू हो गई है अंतराश्वे बाजार में लगातार गिरते कच्चे तेल के दामों के वजह से पेट्रोल और डीजल के दामों में कटोती की गई है गौरतलब है कि तेल कमपनी और सरकार महीने में दो बार तेल की कीमतों की समिक्षा करती है और इसके बाद इनके मुले का निर्धारन करती है 9000 करोर रुपाई के लोन धोका धड़ी के आरोपी विज़े मालिया की 700 करोर रुपाई से अधिक की समपती अगले मान निलाम की जाएगी इसमें दिवालिया हो चुकी किंग फिशर एलाइंस के सोफे से लेकर मालिया का नीज़ी विमान तक शामिल है एरपूर्ट के पास थिट एलाइंस के मुखाले किंग फिशर हाउस के फरनीचर कार महंगे सोफे यहां तक की एक बात रोब की भी निलामी की जाएगी इसके अलावा गोवा में स्थिट किंग फिशर विला अन्य ब्रैंड और ट्रेड मार्क की भी निलामी होगी गोवा के विला में अक्सर माल्या की पार्टी आयोजित होती थी कर प्रशासन और बैंकों की ओर से माल्या की संपती निलाम करने की यह दूसरी कोशिश है इससे पहले इन समानों की निलामी में उचित बोली नहीं लगी थी मायवदी के खिलाफ अभद्र टिपनी करने वाले देशांकर सिंख की पतनी स्वाती सिंख के बयान के बाद लखनों की हजरत गंच पुलिस ने बियस पी नेताओं के खिलाफ पोक्सो एक्ट लगा दिया है बस्पा नेता नसीमुद्दिन सिद्की समेट अन्य कारिकरताओं के खिलाफ दर्ज मुकादमे में पॉसको एक्ट की धारा 11-1 की बडोतरी की गई है बस्पा द्वारा लखनों में प्रदर्शन के दोरान बीजेपी के पूर्फ उपाधे अक्ष दैश्रंक सिंग की पतनी और बेटी के खिलाफ की गया भद्र टिपनी के मामने में रविवार को पुलिस ने स्वाती सिंग और दैश्रंकर की मात तेतर देवी का बयान दर्ज क स्वाती सिंग ने आरोपियों की गिरफतारी की मांग की है वही स्वाती ने पती दैश्रंकर सिंग की गिरफतारी के बारे में पूछ जाने पर कहा कि वो अपने पती की लड़ाई नहीं बलकि अपनी लड़ाई लड़ ही है आमादी पार्टी वंज़ा विदान सवाद चिनाफ के मद्दे नजर उमीदवारों की पहली सूची आज जारी कर सकती है सूत्रों के मताबिक 25 से 40 उमीदवारों को जगा दी जाने की तैयारी है उमीदवारों के नाम पर आखरी फैसला पार्टी की राजुनितिक मामलों की समीती को लेना है सूत्रों के मताबिक रविवार को मुखे मंतुरी अर्विन केजरिवाल के घर पर पी ए सी की एक महतपून बैठक हुई उमीदवारों के चैन के लिए बकायदा स्क्रीनिंग कमेटी बनाई गई है हाली में आमादी पार्टी की पंजाब टीन में लगभग 44 उमीदवारों की एक लिस्ट पी ए सी को भेची थी उमीदवारों के चैन में हर सीट पर 4-5 नामों को शामिल किया गया है जिसमें पार्टी के ओर से इन सभी नामों की सगहन चानबीन की गई है वरिष्ट वकील और आमादी पार्टी के संस्थापक सदस्य रहे शान्ती भूशन ने दिल्ली के सीम अर्विंद केजरिवाल पर निशान असाते हुए कहा कि उनका दमाग खराब हो गया है वे दिन रात नरेंद्र मोधी को गाली देते रहते हैं हाले में केजरिवाल दुवारा पिये मोधी को लेकर दिये गए बयान पर शान्ती भूशन ने कहा कि केजरिवाल का मोधी पर हत्या कराने वाला बयान मनिश सिसोधिया का आइडिया था केजरिवाल के पूर्व साथ ही ने कहा कि वे केजरिवाल को ठीक से नहीं पहचान पाए उसने आमादी पार्टी को सिंगल मैन पार्टी बना दिया है केज्रिवाल के पास मोदी को गाली देने काई ही काम रह गया है उत्राखन के 6 जिलों में अगले 24 घंटे भारी बारिश का अलर्ट जौरी किया गया है मौसम विभाग के मताबिक अन्य हिस्सों में भी हलकी सी मध्यम बारिश हो सकती है देहरादुन सहित प्रदेश में कई हिस्सों में रविवार को अच्छी बारिश हुई राजधानी के आदे हिस्से में दिन में करीब 10 मीमी बारिश के बाद शाम को पूरे शेहर में बारिश होने से मौसम ठंडा हो गया मौसम विभाग के निदेशवक विकरम सिंग ने बताया कि नैनिताल, अलमोडा, उद्धम सिंग नगार, पोड़ी, देहरादुन और हरिदवार में सोंवार की सुभा से आगामी 24 घंटे भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है उन्होंने बताया कि कई स्थानों पर बारिश से बचाव के लिए अपील की गई है, प्रदेश सरकार को भी आगा किया गया है, राज़ानी में बादल चाय रहेंगे, कई जगाओं पर बारिश होगी स्पेन में सेमी हाइज स्पीड टेलको ट्रेन का आज नई दिली और मुंबाई सेंट्रूल के बीच पहला ट्राइल शुरू हो गया है टेलको ट्रेन आज शाम साथ बच कर पच्पन मिनिट पर नई दिली से मुंबाई सेंट्रूल के लिए रवाना की जाएगी ट्राइल के दौरान इस ट्रेन पर RDSO के इंजिनियर रेलवे के अधिकारी और स्पेन से आए इंजिनियर्स की टीम रहेगी नई दिली से चलकर पलवल मथुरा कोटा रतलाम सूरत होते हुए स्पैनिश डिब्बो की ये ट्रेन दो अगस्ट को सुभा दस बजे मुंबाई सेंट्रल पहुँच जाएगी नई दिली मुंबाई सेंट्रल रेलवे स्टेशन के बीच टेल्गो ट्रेन का पहला ट्राइल रन 130 किलोमीटर प्रति घंटे की अधिक्तम स्पीट से होगा वही तीन अगस्ट को मुंबई सेंट्रल नई दिल्ली के बीच का दूसरा ट्राइल रन भी 130 किलो मीटर फ्रती घंटे की स्पीच से ही होगा लोकेश राहुल के करियर के तीसरे शतक की बदालत भारतिय क्रिकेट टीम ने शबीना पार्क मैदान पर वेस्ट इंडीस के साथ जारी चार मैचों की सीरीज के पहले टेस्ट के दूसरे दिर रवीवार का खेल खतम होने तक अपनी पहली पारी में पांच विकेट के नुकसा पर 358 रन बना लिये हैं भारत को पहली पारी के अधार पर 162 रनों की बढ़त मिली है उसने मेजबान टीम की पहली पारी 196 रनों पार समेट दी थी दिन का खेल खतम होने तक उपकप्तान अजेंगर रहाने 42 और रिदिमान साहा 17 रन बनाकर नाबाद लोटे दोनों के बीच 36 विकेट के लिए 31 रनों की साजोदारी हो चुकी है भारत ने 125 ओवरों का सामना किया है भारत ने पहले दिन स्टम्स तक एक विकेट के नुकसान पर 126 रन बनाए थी दिन का खेल खतम होने तक राहुल पचत्तर और चेतेशवर पुजारा 18 रनों पर नाबाद लोटे खब कर कीए पुछते है भारत